हेलो गाइस, मैं हूं Dr Vandana Umrao. मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको एक छोटी सी हार्वेस्टिंग दिखाने वाली हूं, तो चलिए मेरे साथ आज मैं आपको दिखाती हूं। ये मैंने कुछ फूल गोभी की पौध तैयार की है, जिसमें कि रेड वाला पत्ता गोभी है और दो कलर की फूल गोभी है, येलो और पिंक वाली। कलरफुल वेजिटेबल में है। और ये बहुत मुश्किल हुआ है मुझे उगाना क्योंकि बारिश बहुत हुई है इस बार, इस मंथ में। तो ये मैंने काफ़ी बार बार उठा के अंदर रखना पड़ता था। इस तरह से मैंने ये पौध तैयार की है। और तो मैं किसी चीज़ की अभी पौध तैयार नहीं कर पाई हूँ क्योंकि बहुत मुश्किल हुआ है इस बीच में बारिश की वजह से। और अब मैं आज आपको लोबिया की हार्वेस्टिंग दिखाने वाली हूँ, क्योंकि लोबिया की हार्वेस्टिंग इससे पहले मैं दो से दो से तीन बार कर चुकी हूँ। जितनी भी फलियाँ निकलती हैं, काफ़ी अच्छी बड़ी-बड़ी फलियाँ आती हैं, इसका सीड काफ़ी अच्छा है। तो मैंने कुछ फलियाँ छोड़ी हैं क्योंकि मुझे हार्वेस्टिंग का वीडियो दिखाना था, आपके लिए वीडियो लेकर आना था लोबिया की फलियों का। इससे पहले मैंने और भी चीज़ों की हार्वेस्टिंग दिखाई है, पर मैं इस बार लोबिया की फलियों की हार्वेस्ट हार्वेस्टिंग दिखाना चाह रही थी, तो मैंने बहुत सारी फलियाँ छोड़ी हैं। मैं फलियों की हार्वेस्टिंग कर रही हूँ और काफ़ी बड़ी-बड़ी फलियाँ आती हैं इसमें। पाँच से छः फली भी आ गई ना तो मेरी सुबह मॉर्निंग की सब्ज़ी ड्राई वाली बन जाती है बहुत आराम से। मैं छोटी फलियाँ भी हार्वेस्ट कर रही हूँ क्योंकि हार्वेस्ट करते हुए दिखाना है, इसलिए मैंने छोटी फलियाँ भी हार्वेस्ट कर रही हूँ। लेकिन इसमें काफ़ी बड़ी फली आती है और जो कि बड़ी आने के बाद भी वो बहुत सॉफ्ट रहती है। तो पूसा का सीड है ये, काफ़ी अच्छा सीड है ये, बहुत अच्छा लगा मुझे। तो अपने घर की ऑर्गेनिक वेजिटेबल बनती बहुत टेस्टी है और प्योर तो ऑर्गेनिक है ही। आ, आप अपने घर में ऑर्गेनिक वेजिटेबल छोटे से स्पेस में ग्रो बैग में गार्डनिंग करके आप ज़रूर उगाइए। एक से दो सब्जियां ही उगाइए, जिससे आप अपनी बॉडी को केमिकल से बचा पाएंगे और अपने शरीर को स्वस्थ रख पाएंगे। ये मैं हमेशा वीडियो में कहती हूँ और मैं हार्वेस्टिंग का वीडियो इसीलिए बार-बार लेकर आती हूँ जिससे आप मोटिवेट हों, जिससे आप अपने घर पे सब्जियाँ ज़रूर उगाएं और इजी टू ग्रो वाली सब्जियाँ उगाइए जो बहुत आसानी से ग्रो हो जाती हैं। देखिए कितनी सारी फलियाँ निकली हैं और बहुत खुशी मिलती है।
जब हम पाँच से छः फली भी अगर हार्वेस्ट करने को मिल जाती है ना तो आप जब खुद गार्डनिंग करते हैं तो जब हार्वेस्टिंग करते हैं, आप यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगता है हार्वेस्ट करने में। और फिर जब बनाते हैं तो ये बहुत टेस्टी बनती है। ये है रेड वाली ओकरा। ये भी काफ़ी बड़ी इसकी भिंडी आती है साइज़ में। ये भी सात आठ भिंडी भी आप ड्राई वाली सब्ज़ी के लिए पर्याप्त होती हैं। आ, बनाने के बाद इसका कलर फेड हो जाता है। मुझे लगा कि आ, रेड वाली ओकरा आ, बनाने के बाद भी इसका कलर फेड नहीं होगा, लेकिन जब आप रेड वाली भिंडी बनाते हो तो उसके बाद ये बनाने के बाद ये इसका कलर फेड हो जाता है। आ, लेकिन साइज़ में बहुत बड़ी आती है। मैंने ग्रीन वाली भिंडी भी बो रखी है, आ, वो भी मैं हार्वेस्ट कर लेती हूँ। जो भी भिंडियाँ हैं, ये है चेच वाला साग जो मैं अपने मामा के यहाँ से लेकर आई थी, वो भी अभी मैं दिखाती हूँ। मैंने फलियों के लिए छोड़ा है। मैं पहले सबसे पहले मैं ग्रीन वाली भिंडी हार्वेस्ट कर लेती हूँ जो भी हैं। इसके भी कई प्लांट हैं ग्रीन वाली भिंडी के, जिससे कि मैं इकट्ठा कर लेती हूँ। लेकिन अगर आप अपने टेरेस में गार्डनिंग करते हैं तो आप ये उम्मीद मत रखिए कि एक से दो किलो सब्ज़ी एक साथ निकलेगी, ऐसा नहीं है। आप अगर organicgardening करते हैं ना, ऑर्गेनिक वेजिटेबल घर पे उगाते हैं, तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। एक बार फ्रूटिंग आने के बाद थोड़ा सा वेट करने के बाद दोबारा फ्रूटिंग आएगी। और जब भी फ्रूटिंग आए, अगर आप हार्वेस्टिंग करते हैं तो उसके बाद आप कोई मैन्योर ज़रूर दीजिए, चाहे तो आप लिक्विड मैन्योर दीजिए, लिक्विड फर्टिलाइज़र, या फिर आप गाय के गोबर या वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं, क्योंकि जो हम अर्थ से लेते हैं वो हमें देना होता है, तो जिससे फिर अगली बार अच्छी फ्रूटिंग आती है। तो इस, इसका ये फ़ायदा है कि आप फ्रूटिंग बहुत अच्छी आती है। जब आप हार्वेस्टिंग करने के बाद आप कोई मैन्योर दे देते हैं तो अगली बार जब भी फ्रूटिंग आएगी तो फिर से बहुत अच्छी फ्रूटिंग आएगी और फ्रूट का साइज़ भी अच्छा आएगा। तो ऑर्गेनिक वेजिटेबल जब हम घर पे उगाते हैं तो आप एक बार में इकट्ठे एक से दो किलो सब्जियाँ नहीं आती हैं, लेकिन हाँ, अगर आपने आज सात आठ भिंडी कलेक्ट की है तो कल आठ दस भिंडी कलेक्ट करके आप अगले दिन उसकी सब्ज़ी बना सकते हैं। मैं तो ऐसा ही करती हूँ, क्योंकि मैं इकट्ठा कर लेती हूँ, फलियों को भी इकट्ठा कर लेती हूँ, जो भी घर पे वेजिटेबल है तो वो मैं इकट्ठा कर लेती हूँ दो तीन दिन, और इसके बाद एक दिन उस सब्ज़ी को बनाती हूँ और मैं अपने बच्चों को बताती हूँ कि आज मैंने ऑर्गेनिक वेजिटेबल बनाई है। ये है चेच का साग, जिसका सीड मैं अपने मामा के यहाँ से लेकर आई थी। इसमें मैंने फलियाँ छोड़ी हैं जो कि मैं सीड के लिए रखा है मैंने कि मैं इसका सीड रख लूँ बना के और इसका काफ़ी अच्छा साग बनता है हमारे साइड में, बहुत टेस्टी बनता है। तो ये ज़्यादातर खेतों में मिलता है, लेकिन मैंने इसको ग्रो बैग में उगाया है। अगली बार इसे ज़रूर ट्राई करूँगी, बहुत सारा उगाऊँगी। आज इस बार तो मेरे पास एक ही प्लांट है। और और कुछ ब्रिंजल भी मैं हार्वेस्ट कर लेती हूँ। ब्रिंजल की मैंने बहुत सारी वैरायटी लगा रखी है। येलो है, येलो सॉरी येलो नहीं, मेरे पास वाइट है, पर्पल है, लॉन्ग वाला भी है, राउंड वाला भी है और ग्रीन ब्रिंजल भी है मेरे पास। ये मैंने कई वैरायटी लगा रखी है। अगर आप वेजिटेबल की गार्डनिंग करते हैं, अगर आप वेजिटेबल घर पे उगाते हैं तो आप हमेशा विंटर से स्टार्टिंग करिए और कुछ इजी टू मेंटेन और इजी टू ग्रो वाली सब्जियां ज़रूर लगाइए। जैसे ब्रिंजल है, आप एक बार लगाने के बाद, इसका प्लांट लगाने के बाद ये दो से तीन साल चल जाता है और काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग आती है अगर इसकी आप अच्छे से केयर करते हैं। तो ब्रिंजल ज़रूर लगाइए। डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के आप ब्रिंजल लगा सकते हैं घर पे। बैंगन और काफ़ी टेस्टी तो बनता ही है इसका, इसकी तो बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, यूज़ में आता है, तो आप ब्रिंजल ज़रूर अपने घर पे लगाइए। कुछ ऐसी सब्जियां हैं जो आप लगा सकते हैं, जैसे बैंगन के प्लांट, मिर्ची के प्लांट, जिनकी हमेशा ज़रूरत पड़ती है। मिर्ची की हमेशा ज़रूरत पड़ती है, आप मिर्ची भी लगा सकते हैं। मैंने मिर्ची की तीन चार वैरायटी लगाई हैं, गोल वाली मिर्ची और मैंने लौंग वाली मिर्ची, तीखी वाली मिर्ची, मैंने बहुत सारी वैरायटी लगाई हैं। ऑर्नामेंटल चिली मैंने पिछली बार लगाई थी, लेकिन इस बार मैंने ऑर्नामेंटल चिली नहीं लगाई। एक तो चिली मैंने ऐसी लगाई जो येलो कलर की है, बहुत छोटी सी है, बहुत तीखी है वो मिर्ची, तो मैंने वो भी लगाई है। तो आप ये सब चीज़ें घर पे लगाइए तो हमेशा काम आती हैं और और टमाटर भी हमेशा काम आते हैं, लेकिन मेरे यहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा होती है तो मैं गर्मियों में टमाटर ग्रो नहीं कर पाती हूँ, टमाटर नहीं आ पाता है। लेकिन सर्दियों में तो बहुत टमाटर आता है। ये देखिए, ये फली मैं दिखा रही हूँ आपको, इतनी बड़ी फली होती है इसकी, पाँच से छः फलियाँ इतनी पर्याप्त होती हैं सब्ज़ी बनाने के लिए। आ, आ, और बिल्कुल सॉफ्ट होती है, हार्ड नहीं होती है। तो बहुत अच्छा सीड है। मैंने दो तीन जगह इसका लोबिया का प्लांट लगा रखा है, जिसमें कि फलियाँ आती रहती हैं, तो मुझे ज़्यादा स्टोर नहीं करनी पड़ती है। अगर एक प्लांट होता तो मुझे वेट करना होता है। दो तीन प्लांट मैंने लगा लिए हैं, तो जिससे बारी बारी से उसमें फलियाँ आती रहती हैं और मुझे इकट्ठे लगभग एक बार की सब्ज़ी के लिए मिल जाती हैं। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं कि आप कई प्लांट लगा के, आप अगर आप पसंद है जो सब्जियां, आप उसके कई प्लांट लगा लीजिए, जिससे कि आपको एक बार में अच्छी सब्ज़ी निकल आती है फिर।
वेजिटेबल में केयर बहुत होती है, मैंने भी बहुत स्ट्रगल किया है। ऑर्गेनिक वेजिटेबल उगाना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है। मैंने भी स्टार्टिंग में, मैंने समर से स्टार्टिंग की थी तो मैंने बहुत मुश्किल से कर पाई हूँ गार्डनिंग। लेकिन आप हमेशा विंटर से करिए जिससे आपको आसानी से आप गार्डनिंग कर पाएँगे। तो ये है मेरी छोटी सी हार्वेस्टिंग, कैसी लगी? आप भी अपने घर पे ऑर्गेनिक वेजिटेबल उगाइए और बहुत बहुत अपने शरीर को स्वस्थ रख पाइए। मैं अनार आपको दे दिखाती हूँ। अगला वीडियो मैं अनार पर ही लेकर आऊँगी, मैंने कैसे केयर की है। इसमें छः सात अनार लगे हुए हैं और काफ़ी बड़े-बड़े लग रहे हैं। मैं आप अपना किन्नू भी दिखा देती हूँ। किन्नू इस समय फ्रूटिंग प्लांट में मुझे बहुत पसंद है। जो ये वैरायटी है मेरे पास किन्नू की, काफ़ी बड़ा-बड़ा किन्नू आता है इसमें। इस बार थोड़ा केयरिंग में मेरे से हो सकता है कुछ कमी रह गई हो, तो कुछ फ्रूट छोटे रह गए हैं, लेकिन कुछ फ्रूट बहुत बड़े हैं। पहली बार जब इसमें फ्रूटिंग आई थी तो 50 से 60 किन्नू आया था, अब थोड़ा सा कम हो गया है, लगभग 20-25 किन्नू होगा। बहुत मीठा है इसका किन्नू। तो आप अगर फ्रूटिंग प्लांट लगाना चाहते हैं तो आप किन्नू का प्लांट ज़रूर लगाइए। ये है गोल वाली मिर्ची, मैंने बताया आपको मिर्ची की मैंने बहुत सारी वैरायटी लगा रखी है। इस बार मैंने इसमें सरसों की खली का इस्तेमाल किया है, मैंने फर्मेंट करके। आ, मैं ज़रूर बताऊंगी कि मैंने पहली बार इस्तेमाल किया है तो बहुत अच्छी फ्रूटिंग मुझे देखने को मिल रही है। और जो सब्जियों के साइज़ हैं और फ्रूट के साइज़ हैं एकदम से बहुत बड़े-बड़े आ रहे हैं। तो मैं ये ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगी कि मैंने ये कैसे बनाया है और कैसे इस्तेमाल किया है। तो ये है मिर्ची, ये भी बहुत तीखी मिर्ची है, ऑर्नामेंटल चिली की तरह है और बहुत तीखी मिर्ची है। तो ये भी मैंने मिर्ची की एक वैरायटी लगा रखी है और इस बार भर भर के मिर्ची आ रही है। मैं बीच में बहुत परेशान थी कि नहीं आ रही थी। ये है लौकी, और लौकी एक लौकी लगी हुई है, ये मेरी समर वाली ही लौकी है। आ, विंटर वाली लौकी भी मैंने तैयार कर ली है, बेल फैल गई है उसकी। तो ये है छोटी सी मेरी हार्वेस्टिंग। तो आप भी छोटी सी हार्वेस्टिंग है, आप भी अपने घर में ऑर्गेनिक वेजिटेबल ज़रूर उगाइए और अपने छोटे से स्पेस में, छोटी सी जगह में ज़रूर वेजिटेबल उगाइए और अपनी बॉडी को केमिकल से बचाइए और तभी आप स्वस्थ रह पाएंगे। मैं हमेशा अपनी वीडियो में कहती हूँ, अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, जिससे कि आपको सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन मिले। तो कैसा लगा मेरा हार्वेस्टिंग का वीडियो? तो thank you.